आप अगर शोध करोगे कि कोटा वगैरह से निकलने वाला एक आम इंजीनियर क्या पा लेता है, जो उस कोचिंग फैक्ट्री से असफल होकर निकले उनका क्या होता होगा। ज़िंदगी खोखली है तो उसमें क्या भर दो, नोटों की गड्डी। बच्चों पर दुनिया भर का दबाव बनाते हैं, इसके लिए उनकी ज़िंदगी तबाह कर देते हैं पूरी। प्रेम कोई ऐसी नहीं चीज़ होती कि आदमी औरत के बीच में, बड़े से बड़ा प्रेम तो वो है जो आपका आपके काम से होता है। कोटा में क्या काम से प्रेम करना सिखाते हैं? पंखा ऐसा कर दो कि उस पर कोई चीज़ लटके तो पंखा नीचे खिंच जाए, तो फिर आत्महत्या हो ही नहीं सकती। और ये बच्चे जाके अगर नदी में कूदने लगेंगे तो ये कहेंगे नदी पे बांध बना दो।
सवाल ये है, मेरी फ्रेंड है पूजा शर्मा, वो लिख रही है, मैं कोटा राजस्थान से हूँ। मैंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से अपनी पढ़ाई पूरी की है। आचार्य जी, मैं जिस शहर से आती हूँ वो नीट और जेई की कोचिंग के लिए मशहूर है, लेकिन पिछले कुछ सालों से आत्महत्या बढ़ती जा रही है। सोलह सत्रह साल के बच्चे खुद की जान ले रहे हैं। मैं जिस जगह रहती हूँ आसपास कई नामी संस्थान हैं। जब कभी बच्चे गुजरते दिखाई देते हैं तो अपने घर वालों को यही कह रहे होते हैं कि हमसे नहीं हो पा रहा है, हमें वापस घर बुला लीजिए। ऐसे में आचार्य जी, आप बच्चों को, अभिभावकों को और कोचिंग में पढ़ाने वाले शिक्षक को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखो, जब नहीं पता होता ना हम कौन।
आचार्य जी, इसमें एक फॉलो प्रश्न है, इसमें लिख रही हैं और साथ ही में ये भी देखा गया है कि कोचिंग से निकलने के बाद बच्चों में लगातार निराशा सी बनी रहती है।
हम्म।
जिनका सिलेक्शन हो भी गया है वो इसीलिए दुखी होते हैं कि उन्हें मनपसंद कॉलेज नहीं मिला, और जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाता वो अपने आप को कम आंकते हैं, भले ही वो कहीं और भी चले जाएं।
देखो क्या होता है, आपकी उम्र आप अगर देखोगे विदेशों में तो वहाँ पर अब पिचासी नब्बे की तरफ जा रही है औसत आयु। हम्म? इंसान इतना जीता है, लेकिन जो बच्चा पैदा करने की वृत्ति और क्षमता होती है वो हम में बारह तेरह साल की उम्र में ही आ जाती है। वो जो काल है वो जीवन के आरंभिक दिनों में ही है। हम्म? लोग पच्चीस के होते हैं, अट्ठाईस के होते हैं, वो संतान उत्पन्न कर लेते हैं। अब आपको कुछ पता तो है नहीं ना, पच्चीस अट्ठाईस भी मैंने ज़्यादा बोल दिया, थोड़ा जो गांव देहात के क्षेत्र होते हैं वहाँ तो अट्ठारह बीस में भी हो जाता है। आपको कुछ पता तो है नहीं, कुछ भी नहीं जानते आप ज़िंदगी के बारे में। आप ध्यान में हैं, चित्र अटक गया है।
आचार्य जी उनका कुछ नेटवर्क इश्यू के कारण।
अच्छा, तो आप ज़िंदगी के बारे में कुछ जानते, आप आइए आइए सामने, हटा क्यों दिए हो? आप ज़िंदगी के बारे में कुछ जानते तो हैं नहीं, और आपके हाथ में एक खिलौना आ जाता है, आपको कुछ भी नहीं पता ना, आपको अपना ही नहीं पता, आपको उस खिलौने का क्या पता। और जो इंसान जितना खाली होता है भीतर से, वो उतनी जल्दी संतान पैदा करेगा, और जो इंसान जितना ज़्यादा खाली होता है उतनी ज़्यादा संतानें पैदा करेगा। अब इस तरीके से संतान की पूरी प्रक्रिया चलती है। आप क्या करोगे? आप खुद को ही नहीं जानते थे, आपको नहीं पता था कि आपकी कौन सी कामना थी, ये कैसे आ गया, और कामना के ही चलते वो बच्चा आ गया है। तो आप अपनी सारी कामनाएँ फिर बच्चे पे भी डालोगे ही डालोगे ना। बच्चा कामना से ही आया है और बच्चे के माध्यम से अपनी और कामनाएँ भी पूरी करनी है। आपको अपने ही जीवन का उद्देश्य नहीं पता, आपको बच्चे के जीवन का उद्देश्य का क्या पता। लेकिन अब आप मालिक बन गए हो उस बच्चे के, जानते आप कुछ नहीं हो लेकिन मालिक बन गए हो। बच्चे की आप स्थिति सोचिए, आप अपनी स्थिति सोचिए, जैसे एक कोई आपको एक, एक लंगूर हो, उसको आपका मालिक बना दिया जाए, आपकी क्या हालत होगी? कोई लंगूर अगर आपका मालिक बन जाए, आपकी क्या हालत होगी? तो दुनिया में जो सबसे सताई हुई कौम है वो बच्चों की होती है, छोटे बच्चों की। दुनिया भर के सारे लंगूर उनके मालिक बन के बैठ गए हैं, ठीक है। अब 22-24 साल का एक, एक लड़का है और उससे भी 2-4 साल कम की एक लड़की है, वो मालिक मालकिन बन के बैठ गए हैं बच्चे के। उन्हें अपने ही जीवन का उद्देश्य नहीं पता, उन्हें अपना ही कुछ नहीं पता, मैं कौन हूँ, मैं काहे के लिए हूँ, मुझे क्या करना है, ज़िंदगी में किधर को जाना चाहिए, क्या कुछ नहीं जानते। लेकिन वो बच्चे के भाग्य विधाता बन जाते हैं, भविष्य निर्धाता बन जाते हैं। हम्म? और बच्चे को फिर वो, अब तो ये होने लग गया है शायद कि पाँचवीं क्लास से आईआईटी जेई वगैरह की कोचिंग कराने लग गए हैं। क्यों? क्योंकि नहीं पता ज़िंदगी किस लिए है। तो अपने चारों ओर देखते कहते अच्छा ठीक है, पैसा आ जाए तो ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में कुछ बढ़िया हो गया। पैसा कैसे आएगा? वो कोचिंग कर, वो जब एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर हो जाता है तो उसके लिए होगा। उनके हिसाब से डिग्रियाँ सब होती इसीलिए हैं कि पैसा आ जाए।
तो बच्चे को फिर लगा देते हैं कि तू जल्दी से जल्दी ये एंट्रेंस क्लियर कर और उसके बाद तेरी नौकरी लगेगी, उससे पैसा आ जाएगा। उद्देश्य ये थोड़ा ही है कि वो जाके कहीं पढ़ेगा, मान लो आईआईटी में पढ़ेगा तो वहाँ उसे बहुत अच्छी शिक्षा मिलेगी जिससे वो बहुत बेहतरीन ज्ञानी इंजीनियर बनेगा। ये कौन चाहता हो? तो ये है कि जल्दी से इसका प्लेसमेंट हो जाए और मोटे वाले पैकेज पे बढ़िया पैसा घर आने लग जाएगा। हम्म? उसके लिए भेजा जाता है कोटा जैसी जगहों पर। और वहाँ पर एक नहीं, अब दस हज़ार ऐसे बच्चे पहुँच गए और वो सब के सब अपनी और माँ बाप की अपेक्षाओं के मारे हुए हैं और वो एक दूसरे को देख रहे हैं तो वो एक इको चेम्बर जैसा बन जाता है और बाहर वाला कोई है नहीं उन्हें कुछ बताने को। बाहर वाला कोई उन्हें कुछ बताना भी चाहे तो ना माँ बाप इजाज़त देंगे, ना उनके वो वहाँ जो कोचिंग वाले टीचर्स हैं वो इजाज़त देंगे। वो सब बच्चे एक दूसरे को देख रहे हैं और सब एक ही बीमारी से ग्रस्त हैं। तो वो जो बीमारी है वो सब में और गहरा जाती है। अब ये एक दूसरे को बस देख ही नहीं रहे, एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा भी कर रहे हैं। और जब प्रतिस्पर्धा होगी तो जाहिर सी बात है उसमें कोई ना कोई तो सबसे पीछे भी छूटेगा। और जो सबसे पीछे छूटते हैं फिर उन पर दबाव तनाव इतना बनता है कि वो आत्महत्या जैसा कदम भी उठा लेते हैं। कुल मिलाकर के ये पूरी त्रासदी जीवन के प्रति घोर अज्ञान की है। हम कुछ नहीं जानते कि बच्चा क्या है और ज़िंदगी किस लिए है। एकदम अंधेरे में, पागलपन में, कुल अज्ञान में हम बच्चा पैदा कर देते हैं और उसी अज्ञान में हम उसकी परवरिश भी कर डालते हैं। समझ रहे हैं? फिर उस पूरी प्रक्रिया में बीच बीच में कुछ विस्फोट होते हैं, हिला देने वाली घटनाएँ होती हैं। हमें पता चलता है कि कोई बच्चा जा कर के वहाँ पर आत्महत्या कराया और ऐसे ही एक दो नहीं कई घटनाएँ हो रही हैं अब, बहुत दुखद। कहीं मैं पढ़ रहा था कि ऐसी घटनाओं से बचने के लिए एक बहुत ही शातिर तरीका खोजा गया है, एकदम अद्भुत। वो तरीका ये खोजा गया था कि बच्चे पंखे से लटक रहे थे तो उन्होंने कहा हम पंखों में स्प्रिंग लगा देंगे कि कोई लटकेगा तो पंखा ही नीचे आ जाएगा। ये तो हम समस्या का समाधान करते हैं, ये हमारी समझ है जीवन के प्रति कि बच्चा पंखे से लटक रहा है तो पंखा ऐसा कर दो कि उस पर कोई चीज़ लटके तो पंखा नीचे खिंच जाए, तो फिर आत्महत्या हो ही नहीं सकती। ये कुल हमने अपना बड़ा बुद्धिमत्ता से भरा हुआ उपाय निकाला है।
समझ में आ रही है बात ये? और ये बच्चे जाके अगर नदी में कूदने लगेंगे तो ये कहेंगे नदी पे बांध बना दो, पानी ही नहीं रहेगा तो डूबेंगे कैसे? और बच्चे फिर जब पानी नहीं रहेगा तो नीचे नदी के पत्थरों पे कूदने लगेंगे तो कहेंगे कि इस पे गद्दे बिछा दो। लेकिन जो मूल कारण है उसको ना हम जानना चाहते हैं ना दूर करना चाहते हैं, क्योंकि मूल कारण है अगर उसको हमने संबोधित किया तो हमें अपनी पूरी ज़िंदगी को ही बदलना पड़ेगा। ये हमारी पूरी अर्थव्यवस्था, ये प्रकृति पर्यावरण से हमारा संबंध, ये परिवार की हमारी व्यवस्था, ये जो हम बाहर जाके रोज़गार अपना दफ्तर जाते हैं, ये जितनी भी चीज़ें हैं हमारी, हम्म, हमारे धार्मिक आदर्श और हमारी मान्यताएं, हमें सब बदलने पड़ेंगे अगर आत्मज्ञान हो गया तो। अगर हम थोड़ा भी अपने आप को बेहतर जानने लग गए तो न हम वहाँ नौकरी कर पाएंगे जहाँ हम करते हैं, न परिवार में हमारे जैसे रिश्ते हैं वो रिश्ते चल पाएंगे, न जिस तरह हम प्रकृति पर भयानक अत्याचार कर रहे हैं वो अत्याचार आगे बढ़ पाएगा, न जैसे हमारा खान पान चल रहा है वो खान पान वैसे चलेगा, न हम जो पहनते हैं वो पहनेंगे, न हम जो कहते हैं वो कहेंगे। सब बदल जाएगा, पूरी राजनीति बदल जाएगी, देश बदल जाएगा, अर्थव्यवस्था बदलेगी, सब बदलने लग जाएगा। जब वो सब बदलेगा तो हमारे स्वार्थों पे चोट पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि <coughs> ऐसा नहीं है कि जैसा <coughs> कि जैसा चल रहा है उसमें कोई हमको बहुत लाभ है, लाभ नहीं है, पर जैसा चल रहा है उसकी आदत पड़ गई है, उस आदत से हमारा स्वार्थ जुड़ गया है। हमको लगता है जैसा भी चल रहा है उससे हमें कुछ तो मिल रहा है ना। तो जब उसके टूटने की बात आती है तो हम एकदम सिहर जाते हैं, हमें लगता है ये सब नहीं रहेगा तो हाय हमारा क्या होगा। और वही जो हमारी सिहरन है, वही जो हमारा डर है और वही हमारी ज़िद है कि हमें नासमझ का नासमझ ही बने रहना है, उसका खामियाजा फिर हमारे बच्चे उठा रहे हैं, आत्महत्याएं देख रहे हैं। और आत्महत्याएं तो चलो मीडिया में आ जाती हैं तो सनसनी हो जाती है, जहाँ आत्महत्या नहीं भी हो रही है वहाँ कितना अवसाद है, कितने तनाव से गुजर रहे हैं वो। हम्म? और ये तो तनाव बस उनका देखा है जो अभी कोचिंग फैक्ट्री में मौजूद है। जो उस कोचिंग फैक्ट्री से असफल होकर निकले उनका क्या होता होगा, विचार करिए। जो वहाँ से निकले और अपने पसंद के कॉलेज की जगह कहीं और चले गए, वो जीवन भर अपने मन पर कैसी चोट लेकर जीते होंगे, उनका विचार करिए। और ये सब कुछ क्यों हो रहा है? क्योंकि हम नहीं जानते कि ज़िंदगी का उद्देश्य क्या है। जब आप नहीं जानते ना ज़िंदगी का क्या उद्देश्य है, तो ज़िंदगी का कुल एक उद्देश्य बचता है, पैसा। पैसा तो बहुत सस्ता विकल्प है ज़िंदगी के असली मतलब से बचने के लिए।
ज़िंदगी से बचना है तो ज़िंदगी समर्पित कर दो पैसा कमाने को। ज़िंदगी से बिल्कुल बचे हुए अनछुए निकल जाओगे, कोई चोट नहीं लगेगी। जैसे कि पूरी एक प्रश्नोत्तरी हो, स्वयं को जाना, जीवन को जाना, मन को जाना, अहम को जाना, ये समझते हो, वो समझते हो, और उस प्रश्नोत्तरी के अंत में लिखा हो, अगर इन प्रश्नों में से किसी का भी उत्तर नहीं दे पा रहे हो तो ये रहा तुम्हारे लिए विकल्प, चलो पैसा कमाओ। कुछ नहीं कर सकते तो पैसा कमाओ। और ये कितनी विचित्र बात है कि वो विकल्प जो उनके लिए है जो कुछ भी और नहीं कर सकते, हमने उस विकल्प को सबसे सम्मानित बना दिया है। जबकि होना ये चाहिए था कि जिस आदमी को आप कैसे के पैसे के पीछे भागता देखें, आप कहें ये एकदम ही बहुत सबसे घटिया आदमी है क्योंकि ये कुछ और नहीं कर पाया इसलिए पैसा कमा रहा है। ये कुछ बेहतर कर सकता तो पैसा क्यों कमा रहा होता? ये कुछ भी अगर बेहतर कर सकता होता, सृजनात्मक कर रहा होता, तो ये पैसे के पीछे क्यों भाग रहा होता? तो ये इंसानों में बेचारा सबसे दुखी इंसान है। ये ज़िंदगी में कुछ सार्थक नहीं कर पाया तो अंत में हार के इसने पैसा कमाना शुरू कर दिया। हमारी दृष्टि होनी ये चाहिए, लेकिन हमारी दृष्टि उल्टी हो गई है। जो पैसा कमाता है हम उसको बड़ा सम्मान दे देते हैं, हम कहते हैं देखो पैसा कमाया। और अगर कोई जीवन में कुछ सार्थक कर भी रहा है पर पैसा नहीं कमा रहा तो हमारी नज़र में हेय हो जाता है। समझ में आ रही बात? आप थोड़ा सा भी अगर ज़िंदगी के तरफ आंखें खोलेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ज़िंदगी में न जाने कितनी संभावनाएं हैं और कितनी चीज़ें जानने को, समझने को आप पैदा हुए हो। वो सब कुछ छोड़ करके आप कहते हो कि नहीं मुझे तो बता दो पैकेज कितना है, सीटीसी। तो ये आपने बहुत ही घाटे का सौदा कर लिया। इतना ही नहीं, अभी जैसे बोल रहा हूँ मैं, तो बहुतों को तुरंत ये कुतर को चल रहा होगा, तो क्या पैसे ना कमाएं? आपने एक बाइनरी बना रखी है। आप कहते हो एक काम होता है जो अच्छा होता है और एक काम होता है जिसमें पैसा मिलता है, और उस बाइनरी में मामला एक्सक्लूसिव है बिल्कुल, कि जो अच्छा काम होगा उसमें पैसा नहीं मिलेगा और अगर कहीं पैसा मिल रहा है तो वो घटिया काम करके ही मिलेगा। ये हमने बना रखा है मन में एक मॉडल। ये बहुत बेकार मॉडल है और बहुत कुटिलता से भरा हुआ मॉडल है।
आपको क्यों लग रहा है कि अगर आप अच्छा काम करोगे जीवन में तो उसमें से आपको जीवन की साधारण आवश्यकताएं पूरे करने लायक भी पैसा नहीं मिलेगा? आपको ऐसा क्यों लगता है? और यही बात हम अपने बच्चों पर डाल देते हैं। हम कहते हैं अगर तुमने फलाना एंट्रेंस नहीं क्लियर किया, अगर तुम इंजीनियर, डॉक्टर या एक आध दो चीज़ें और होती हैं, ये सब नहीं बने तो तुम भूखों मर जाओगे। क्यों भूखों मर जाएगा भाई? आपको ऐसा क्यों लगता है कि ढंग का काम करके मस्त रोजी रोटी नहीं चल सकती? ये धारणा आपने क्यों बना ली है? इसलिए बना ली है ताकि आप ढंग का काम करने से बच सको। आपके मन में बात कहाँ से आ गई कि जीवन में सफल होने के लिए बिकना ज़रूरी है? हुँ? मैं कहीं भी जा कर के बोलता हूँ, मैं बहुत बार इस पर बोला है उसमें, किताबों में, वीडियो में, कि ऊंचे से ऊंचा काम चुनो, उसमें डूब जाओ। ये बात मैं बहुत बहुत बार बोलता हूँ। तो उसके जवाब में लोगों की टिप्पणी आती है, ऊंचे से ऊंचा काम तो कर लेंगे, पैसा आप देंगे क्या? काम तो कर लेंगे ऊंचे से ऊंचा, पैसा आप देंगे क्या? इस टिप्पणी के पीछे उनका एजम्पशन, मान्यता क्या है कि ऊंचे काम में पैसा, वाह बेटा वाह। माने तुमने जगत को क्या बना दिया? तुमने कहा दुनिया में जो घटिया काम है उसी में पैसा मिलता है और बढ़िया काम करोगे तो उसका इतना भी मूल्य नहीं कि उस काम के लिए तुम्हें कोई पैसा दे देगा। ये तुम्हें क्यों लग रहा है ऐसा? कहीं ना कहीं इसके पीछे हमारी धार्मिक धारणाएं भी उत्तरदायी हैं। हमने मान लिया है कि स्वर्ग जैसी कोई चीज़ तो मरने के बाद ही मिलती है। मैं बताता हूँ स्वर्ग क्या होता है। स्वर्ग होता है ज़िंदगी में सबसे बेहतरीन काम उठाना और उसी बेहतरीन काम से अपनी रोजी रोटी भी चलाना, ये होता है स्वर्ग। लेकिन हमें तो धर्म ने बता दिया है कि स्वर्ग जीते जी तो हो ही नहीं सकता। वेदांत इसीलिए अलग है ना। वेदांत कहता है जीते जी हो सकता है, और जीवन मुक्ति की अगर कोई व्यवहारिक परिभाषा होगी तो वो यही है। जीवन मुक्ति का अर्थ है मैं बहुत ऊंचा बहुत सुंदर काम कर रहा हूँ और उस काम के मुझे पैसे भी मिल रहे हैं। हाँ, हो सकता है करोड़ों ना मिल रहे हो, नहीं चाहिए करोड़ों, करोड़ चाहिए भी क्यों? करोड़ों आ जाए तो एक आफत और हो जाती है, सोचना पड़ता है करना क्या है इसका। पर इतना मज़े में मिल रहा है कि मेरा काम चलता है, मेरी सेहत अच्छी है, मैं खाता हूँ, मैं खेलता हूँ, मैं जीता हूँ, मैं पढ़ता हूँ, मैं मस्त हूँ। यही स्वर्ग है, यही जीवन मुक्ति है, इसके अलावा कुछ नहीं। जीवन की बहुत सारी अपनी विपन्नताएं और अपनी विफलताएं हम छुपाना चाहते हैं पैसे के पीछे। ज़िंदगी खोखली है तो उसमें क्या भर दो? नोटों की गड्डी। इससे क्या हो जाएगा?
क्या हो जाएगा? फिलॉसफी के कोर्सेज में एडमिशन लेने वाले नहीं मिल रहे, आर्ट्स में नहीं मिल रहे, फाइन आर्ट्स में नहीं, भारत में कम से कम, साहित्य में नहीं मिल रहे, संस्कृत में नहीं मिल रहे। सबको क्या बनना है? उसमें भी कंप्यूटर इंजीनियर बनना है ख़ास तौर पे। और वो भी क्यों? बहुत प्रेम आ गया है कंप्यूटर पे। कुछ नहीं, ले दे के बात इतनी है कि तीन चार कंपनियां हैं, वो बहुत सारी हायरिंग कर लेती हैं। अब वो भी एक बुलबुला जैसा था, वो फूट चुका है। न जाने कितने तो इंजीनियरिंग कॉलेज भारत भर में बंद हो गए। ना आपको जो पढ़ रहे हो उससे प्यार, पढ़ने के बाद आप जहाँ नौकरी करने जा रहे हो ना आपको उस काम से प्यार। ये प्रेमहीन जीवन आप जी कैसे लेते हो? लेकिन जो कोचिंग कोचिंग की पूरी व्यवस्था है, ये आपको एक लवलेस लाइफ के लिए बिल्कुल तैयार कर देती है। लवलेस लाइफ, हम्म, कि प्रेम तो नहीं है पर करे जा रहे हैं, जिए जा रहे हैं। ठीक वैसे जैसे प्रेम तो नहीं है पर एंट्रेंस की प्रिपरेशन किए जा रहे हैं। Not that I love PCM और व्हाटएवर, जिन भी चीज़ों की तैयारियां होती हैं, कुछ नहीं, प्रेम वेम कुछ नहीं है। आज पता चल जाए कि ये सब पढ़ करके नौकरी नहीं लगती है तो तुरंत लात मार के भाग जाएंगे। ठीक वैसे जैसे सब कॉलेजेस ने खोल दिए थे सीएस डिपार्टमेंट और आईटी डिपार्टमेंट्स, वो सब बंद हो गए क्योंकि उनमें नौकरी लगनी बंद हो गई। वैसे ही जितने लोग कोचिंग करने गए हैं, अभी आ जाए सामने कि भाई अब इंजीनियरिंग करके नौकरी नहीं लगती, ये सब भग जाएंगे। कौन सा इनको प्यार है जो पढ़ रहे हैं उससे? तो प्यार नहीं है तब भी पढ़ रहे हो। अभी दो तीन साल कोचिंग में पढ़ोगे, फिर चार साल अगर इंजीनियरिंग करने गए तो चार साल वहाँ पढ़ोगे, और उसके बाद ज़िंदगी भर वो काम करोगे जिससे प्यार नहीं है। तो ये काहे की ट्रेनिंग मिली है? मैं कह रहा हूँ एक लवलेस लाइफ की तो ट्रेनिंग मिल रही है, और क्या हो रहा है? कुछ हैं बेचारे जो वहाँ आत्महत्या से चले गए, जो आत्महत्या से नहीं भी गए हैं उनका जीवन ऐसे ही रहेगा जैसे मरे हुए ही हैं, शुष्क, खाली, रूखा, प्राणहीन।
पर ये हमारी great Indian middle class dream है। लड़का कोटा जाएगा, कोटा से आईआईटी जाएगा, आईआईटी से गूगल जाएगा, फिर अमेरिका में बस जाएगा, फिर क्या करेगा? नहीं हो गया, नहीं नहीं बताओ ना, फिर क्या करेगा? यहाँ हमारे ज्ञानियों ने हमसे कहा अमरपुर ले चलो सचना, ये कह रहे अमेरिका ले चलो सचना। अमेरिका ही अमरपुर है इनका। अब दस एक दस हज़ार में से किसी एक के साथ ऐसा हो भी जाता है, और जो एक के साथ हो जाता है वो फिर आप देखते नहीं है कितने अश्लील तरीके से आता है अखबारों में, वेबसाइट पर। किसी का नाम आ जाए, कुछ भी उसका नाम है, Chintu Shah sets a new historical record by cracking a 3.5 crore rupees package. ये कौन सी भाषा है बदतमीज? Chintu Shah sets a new, क्या था, जेवलिन थ्रो चल रहा है, क्या चल रहा है ये, कि कौन कितनी दूर फेंक के मारेगा dollar by cracking a package. ये क्रैकिंग अ पैकेज क्या होता है? दौड़ लगी थी कि जा कर के पैकेज उठा के लाना है बाजार से, पर इसी भाषा में छपता है ना, Chintu Shah sets a new national record by historical national record by cracking a package of overseas package of 3.5 CR with whatever. ऐसे कुछ नहीं तो 50 चिंटू शाहों को मैं जानता हूँ, और अगर 50 को जानता हूँ तो उसमें से 5 तो ऐसे हैं जो मेरे ही पास आते हैं अपनी मेंटल हेल्थ का समाधान मांगने।
मैं छोटे बच्चों के बारे में सोचता हूँ ना, मैं सेहरन हो जाती है, खौफ से भर जाता हूँ। दो महामूरख बाईस पच्चीस साल के, और उनको मिल गया ये एक नाजुक खिलौना, और वो इसके साथ हर तरह के अत्याचार कर रहे हैं। जिनको अभी मुंह धोने की तमीज़ नहीं, उनको मालिक बना दिया गया है कि तुम इस बच्चे के मालिक हो, और बच्चे को बोला जा रहा है कि तुम इन मालिकों की सारी आज्ञाओं का पालन करो। और बच्चा बड़ा भी हो जाए तो भी उसको यही माँ बाप परमेश्वर होते हैं। तो तू भी बन जा जल्दी से बाप, परमेश्वर बनने का शॉर्टकट। मैं पूछा करता था कॉलेज में, ऐसे बैठे होते थे वो सब, जब बात होती थी मैं पूछता था तुम्हारी उम्र क्या है, तो अपनी उम्र बताएं, कोई बीस कोई बाईस, यही सब उम्र होती है वहाँ पर, second year fourth year BTech में। तो कोई बैठा है, मैं उससे पूछता था अपने बगल वाले को कि ज़रा बताना ये इसकी बुद्धि कितनी है और इसमें मैच्योरिटी कितनी है। तो हंसने लगे, बोले ये ये डम्ब है। मैं कहा यही जो है अभी अगर एक साल बाद बाप बन जाए, और बन सकता है ना बाप? बोला हाँ बिल्कुल बन सकता है। ये एक साल बाद बाप बन जाए तो परमेश्वर हो जाएगा ये। अगर ये आज डम्ब है तो एक साल बाद परमेश्वर हो जाएगा। तो इसका भी कुतर्क आता है, कहते हैं नहीं हो जाता है। माँ बनते ही भीतर एक रसायन का फव्वारा निकलता है, और जो रसायन है वो तुरंत आपको देवी बना देता है। वो माँ बनते ही, आप अगर मूर्ख हो तो आप मूर्ख नहीं रहते माँ बनते ही। कैसे हो जाएगा ये, कैसे कैसे होता है ये महान चमत्कार, कैसे होता है? जो मूर्ख है वो बच्चा पैदा कर देगा तो मूर्ख बाप कहलाएगा। पहले सिर्फ मूर्ख थे, अब मूर्ख बाप हो। या पहले सिर्फ मूर्ख थी, अब वो मूर्ख माँ है। तो माँ बन सकती हो, वो तुम्हारे नाम में जुड़ गया, लेकिन जो मूर्ख था तुम्हारे साथ जुड़ा हुआ वो हट थोड़ी गया। मूर्ख तो पहले भी थे, मूर्ख अभी भी हो। और दोनों मूर्ख उसके सर पे चढ़ के बैठ जाते हैं और उसको कोटा छोड़ाते हैं, बोलते यहाँ तुम्हारे सपने साकार करेगा। क्या सपने साकार करेगा? रहना तुम्हें यही है, अपने देसी तरीके तुम्हें छोड़ने नहीं। तुम बात बात में बोलते हो कि अपनी महान संस्कृति से हटना नहीं है, तो क्या करोगे? डॉलर लेके तरोई खरीदने जाओगे? हम्म गए वहाँ सब्जियों के बाजार में, करना तो तुम्हें वही सब कुछ जो तुम करते हो। तो वो छोटू को काया के लिए उसकी जान लिए ले रहे हो कि डॉलर कमा के ला। पूछ तो रहा हूँ डॉलर से क्या करोगे आज?
एक पसेरी भिंडी खरीदी है, उन्हें कितने की मिली? तो बता रहे हैं ढाई डॉलर। इतना सुनने में ऐसा लग रहा है वाह। और मुझे डॉलरों से कोई समस्या नहीं है, मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि ढंग का काम करके भी एक अच्छा सीधा साधा जीवन बिताया जा सकता है। हो सकता है उसमें करोड़ों न कमाए जाएं, लेकिन करोड़ कमाना एक अच्छे जीवन के लिए ज़रूरी भी नहीं है।
धन्यवाद आचार्य जी।
सुरति करो मेरे साइया, हम है भव जल माही। सुरति करो मेरे साइया, हम है भव जल माही। आप ही बही जाएंगे, जो नहीं पकड़ो बाही कबीरा, जो नहीं पकड़ो बाही। ते दिन गए अकारथ ही, संगत भई न संत। ते दिन गए अकारथ ही, संगत भई न संत। प्रेम बिना पशु जीवना, भक्ति बिना भगवंत कबीरा, भक्ति बिना भगवंत।
तो मनुष्य और पशु में जो ये अंतर है वही पारिभाषिक है। मनुष्य वो है जो प्रेम पर जीता है और पशु वो है जो प्रकृति पर जीता है। आप एक काम कर रहे हो, अपनी जॉब, उस जॉब में अगर प्रेम नहीं है, सिर्फ सीटीसी है, तो आप जानवर हो। आप एक हेवीली पेड जानवर हो सकते हो, लेकिन हो तो जानवर ही ना। घूम रहा है ओरंगुटान, क्या है? बोल रहा है इसका साठ लाख का पैकेज है। मुंह तो उसका ओरंगुटान जैसा ही है ना, तो क्या वो पैकेज लेके क्या करेगा? केले खाएगा और क्या करेगा? प्रेम कोई ऐसी नहीं चीज़ होती कि आदमी औरत के बीच में। बड़े से बड़ा प्रेम तो वो है जो आपका आपके काम से होता है, और काम से नहीं प्रेम है। कोटा में क्या काम से प्रेम करना सिखाते हैं? नहीं, वहाँ तो कहते हैं ये तरीका लगा लो, ऐसे ट्रिक लगा लो, जल्दी से रैंक ज़्यादा अच्छी आ जाएगी। और जब प्रेम नहीं होता तो फिर जीवन जीने लायक भी नहीं रह जाता ना। हम्म? जब जीवन जीने लायक नहीं रह जाता तो फिर इंसान का दिल कहता है कि जीवन ख़त्म ही कर डालो। तो फिर हमें आत्महत्या जैसी दुखद घटना देखने को मिलती है। है तुम्हारे पास? गा देते जाघट प्रीत न प्रेम रस। ये पूरा भंडार लेके बैठा करते हैं। जाघट प्रीत न प्रेम रस, पुनि रसना नहीं राम, ते नर इस संसार में उपज भये बेकाम। अगर आपके पास प्रीत नहीं है, प्रेम नहीं है, तो आप इस संसार में व्यर्थ ही पैदा हुए हो। और दिन में दस घंटे, बारह पंद्रह घंटे तो आप काम में होते हो, और काम से प्यार नहीं है तो काम ही फिर आत्महत्या जैसा है। झेल रहे हो पंद्रह घंटे की क्या है, क्यों है, क्या कर रहे हैं, बस ये याद है, दो चीज़ें याद हैं, इतवार कब आएगा और सैलरी कब आएगी। जिसे हम आम एम्प्लॉई बोलते हैं, उसके लिए जॉब में दो ही चीज़ें खुशी की होती हैं, हम्म? एक सैलरी और दूसरा हॉलीडे। वो पूरे साल नौकरी करता ही इन्हीं दो चीज़ों के लिए, इन्हीं दो दिनों का उसे इंतज़ार रहता है, एक सैलरी डे और एक हॉलीडे। ये आत्महत्या नहीं है तो क्या है?
वहाँ गोवा में थे तो पूरा हफ्ता पूरी शांति बनी रहे, कुछ नहीं है। अब मेरी तो आदत अब तीस साल पहले छूट गई है दिन गिनने की, तो पता ही नहीं होता कि इतवार कौन सा है, सोमवार कौन सा है, सब दिन एक बराबर होते हैं। अचानक से बीच बीच में किसी दिन देखें तो ये क्या हो गया, बस भर भर के आ रहे हैं, पैराशूट से नीचे गिर रहे हैं। फिर पता चले लॉन्ग वीकेंड है, जैसे जेल से रिहा हुए कैदी वैसे भागे हैं, भयानक भाग रहे हैं एकदम। और जिन दिनों ये आए उन दिनों होटलों के दाम तीन गुना हो गए, रेस्टोरेंट वाले अलग मेन्यू बना के रखते थे इनकी शक्ल देख के, ये आए दूसरा वाला निकालो, उसमें सब चीज़ें दुगनी कीमत पर, कहीं बैठने की जगह ना मिले, कुछ ना हो। ये इनका हॉलीडे है। बड़ी मुश्किल से भाग के आते हैं, या तो शुक्रवार की रात या शनिचर की सुबह, और रविवार की रात को फिर भाग के वापस पहुंच जाते हैं। ये इनकी वेकेशन है और सब के सब एक साथ आते हैं। तो माने जिनका मुंह तुम वहाँ देख रहे थे उन्हीं का मुंह तुम यहाँ भी देख रहे हो, तो तुम गोवा कहाँ आए? तुम तो दिल्ली को ही लेके पहुँच गए वहाँ पे, सब एक से। और इसको ही हम क्या बोलते हैं, हमारी आइडियल कॉरपोरेट लाइफ। इसके लिए हम बच्चों पर दुनिया भर का दबाव बनाते हैं, सिर्फ इसलिए कि ले दे के उनको एक middle class, upper middle class जीवन मिल जाए। इसके लिए उनकी ज़िंदगी तबाह कर देते हैं पूरी। आप अगर शोध करोगे कि कोटा वगैरह से निकलने वाला एक आम इंजीनियर क्या पा लेता है, तो क्या पाओगे? यही तो पाओगे, एक साधारण सी middle upper middle class lifestyle, और क्या। लेकिन उसके लिए तुमने उसको कहीं का नहीं छोड़ा। एक साधारण सी नौकरी मिलती है, इंजीनियर कोई ऐसा थोड़ी होता है कि वो हीरे मोती में खेल रहा है। एक साधारण सी ज़िंदगी, साधारण इंजीनियर, साधारण ज़िंदगी।
Two B H K, three B H K, इधर निकल जाओ एक्सप्रेस वे की तरफ या नोएडा की तरफ के इलाके हैं, तो वहाँ पे वो आपको पर्चा लेके सड़क पे ही रोक रहे होते हैं, ले लो ले लो ले लो। कौन से इसमें हीरे मोती जड़े हैं इस ज़िंदगी में कि इसके लिए हम बिके जा रहे हैं, मरे जा रहे हैं। कुछ नहीं, भीड़ के साथ चलना है। जहाँ सबका घर है वहीं हमें भी घर लेना है। अकेले नहीं रह सकते। भले जहाँ सबका घर है वहाँ घर लेने में तीन गुने ज़्यादा पैसे देने पड़े, तीन नहीं होता, छः गुने दस गुने ज़्यादा देने पड़े तो भी दे देंगे। क्यों? भीतर एक खोखलापन है ना, खुद को जानते नहीं, ज़िंदगी को जानते नहीं, तो बड़ी इनसिक्योरिटी लगती है। और जब वो इनसिक्योरिटी, वो डर, असुरक्षा लगती है तो भीड़ का साथ चाहिए होता है। सब लोग जहाँ हैं हम भी वहीं रहें, हम भी वहीं रहें, भले उसके लिए पैसे बहुत देने पड़े, भले जो जॉब कर रहे हो वो सारे का सारा यही मकान की ईएमआई में निकल जाए। चलिए छोड़िए, क्या करें। हम्म, बताइए।
जा घट प्रीति न प्रेम रस, पुनि रसना नहीं राम। ते नर इस संसार में उपज भय बेकाम कबीरा, उपज भय बेकाम। जा घट प्रीति न प्रेम रस, पुनि रसना नहीं राम। जा घट प्रीति न प्रेम रस, पुनि रसना नहीं राम।
ते नर इस संसार में उपज भय बेकाम कबीरा, उपज भय बेकाम।